भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि अगर जीवन में बहुत से दुख आने हों तो उनका संकेत हमें पहले ही मिलने लगता है। दुख और सुख जीवन के दो पहलू हैं। जब दुख आना होता है तब भी हमें संकेत मिलने लगते हैं और जब सुख आने होते हैं तब भी हमें संकेत मिलने लगते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, इसलिए व्यक्ति को कभी भी ये नहीं भूलना चाहिए कि ये जीवन चक्र है और ये घूमता रहता है। अच्छा समय भी आता है और बुरा समय भी आता है। तो आज हम बात करेंगे कि अगर जीवन में कभी भी बुरा समय आने वाला हो तो हमें कौन से ऐसे संकेत हैं जिनको देखकर समझ जाना चाहिए कि बुरा वक्त आने वाला है और हमें ईश्वर भक्ति में लग जाना चाहिए, हमें भगवान को, श्री कृष्ण को याद करना चाहिए। वास्तु के अनुसार हमारे घर में एक ऊर्जा होती है। अगर हमारे घर में कुछ ऐसे संकेत मिलने लगते हैं जो बुरे समय के आने के संकेत हों तो हमें उस ऊर्जा का अनुभव होने लगता है। बात करते हैं आज पहले संकेत की। अगर घर में बार बार लड़ाई झगड़ा रहता हो, अगर घर में छोटी छोटी बात पर तनातनी चलती रहती हो, अगर घर के सदस्य जब भी खाना खाने बैठे तभी लड़ाई झगड़ा होने लगे, तो मान लें कि बुरा समय आने वाला है और कुछ ना कुछ बुरे संकेत यहाँ पर बार बार दिख रहे हैं। दूसरा बुरा संकेत, अगर आपके घर में गाय आए और बिना रोटी खाए चली जाए तो ये बहुत बुरा संकेत माना जाता है। गाय में सभी देवी देवताओं का वास माना गया है। हर घर के आगे गाय ज़रूर आती है और रोटी के लिए आपको एक बार ज़रूर पुकारती है। अगर आपके घर में गाय आती है और आप उसको रोटी डालते हैं तो वो रोटी ना खाए तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बुरा ज़रूर होने वाला है। ये संकेत है इस बात का कि आपके घर की ऊर्जा नियंत्रित नहीं है, आपके घर की ऊर्जा इम्बैलेंस है और कहीं ना कहीं वहाँ पर कुछ ऐसे लक्षण आपको दिख रहे हैं जो आने वाले बुरे संकेत का प्रतीक हैं। तो आपको संभल जाना चाहिए और भगवान की, ईश्वर की और कृष्ण की भक्ति में लग जाना चाहिए। अगला संकेत है, अगर आपके घर में माँ तुलसी का पौधा है और वो पौधा बार बार सूख जाता है तो ये संकेत है कि आपके घर में कुछ बुरा संकेत मिल रहा है, आपके घर में कुछ बुरा समय आने वाला है। तो माँ तुलसी की आराधना करें, उनको जल अर्पित करें, उनको आप अच्छे से सींचें ताकि जो बुरा वक्त है टल जाए और आपको माँ का आशीर्वाद मिलता रहे। ये पौधा बहुत ही सेंसिटिव और संवेदनशील माना जाता है। आपके घर में किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी के आने का आभास इसे सबसे पहले होता है। अगला संकेत ये है कि अगर आपके घर में दूध को उबाला जाए और वो दूध बार बार गिरता रहे या किसी के हाथ से दूध बार बार गिरता हो तो ऐसे में भी ये बुरे संकेत का प्रतीक है, तो आपको संभल जाना चाहिए और ऐसे में आपको बहुत ध्यान से दूध का इस्तेमाल करना चाहिए। दूध का गिरना अच्छा संकेत नहीं माना जाता, इसलिए हमेशा दूध को ढककर रखें और इसका इस्तेमाल बहुत ध्यान से करें। अगला संकेत, अगला जो संकेत है जो बताता है कि आपके जीवन में कुछ कष्ट आने वाला है, वो है पशु और पक्षियों का आपके घर में आकर मर जाना। जैसे जानवर हैं, अगर आप कुत्ता पालते हैं तो अगर आपके घर में बार-बार कुत्ता मर जाता हो तो ये अच्छा संकेत बिल्कुल भी नहीं है। इससे संतान को किसी प्रकार का कष्ट हो सकता है। अगर आपके घर में तितलियां आती हों, बार-बार बहुत सी तितलियां आपके घर के आसपास रहती हों और वो तितलियां मर जाती हों, तो इसे भी अच्छा संकेत नहीं कहा जाता। पक्षी अगर आपके घर पर आकर किसी भी तरह से छत पर आकर मरते हों तो इसे भी अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि कोई ना कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके घर के आसपास है, जिसकी वजह से इस तरह की स्थितियां पैदा होती हैं। तो इन सभी संकेतों को हमें ऐसे ही नहीं लेना चाहिए। इन सभी संकेतों को समझते हुए हमें भगवान की आराधना, पूजा पाठ, श्री कृष्ण की भक्ति करनी चाहिए। वास्तु के अनुसार घर में कुछ ऐसी वस्तुओं को, ऐसी चीज़ों को लेकर आना चाहिए जो सकारात्मक ऊर्जा में बढ़ोतरी करें, ताकि आपके जीवन से कष्टों की मुक्ति हो और आपका जीवन सुखद और सरल हो। तो ये थे कुछ संकेत जो हमें बताते हैं कि बुरा समय आ सकता है। ये संकेत हमें पहले आगाह करते हैं। इसलिए अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।